हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग का surya technical चैनल में स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में बताऊंगा तो बिहार पुलिस को लेकर दोस्तों नई वैकेंसी आई है, इसमें क्या अपडेट रखा गया और कितने वैकेंसीज पर ये अपडेट आई है, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं, बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों, क्योंकि ये नोटिफिकेशन कल शाम को ही रिलीज़ किया गया था दोस्तों। देखो, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती यानी कि बिहार पुलिस फिर से जीडी का मतलब वैकेंसी आ गया है और आपको कैसे प्रोसेस करना है और ऑनलाइन कैसे फॉर्म फिल होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में है दोस्तों। सरदार पटेल भवन छठा तल, ये सब उसका एड्रेस दिया गया है। और बात कर लेते हैं पूरी नोटिफिकेशन इसमें कि ये नया है या पुराना है या फेक है या गलत है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। बिहार पुलिस, बिहार सैन्य पुलिस, विशेष इंडिया रिजर्व वाहिनी, बिहार राज्य औद्योगिक सुरक्षा वाहिनी सिपाही के रिक्त पदों पर पुरुष या महिला उम्मीदवार को सीधे नियुक्ति हेतु सूचना। ये चौदह बारह दो हज़ार बीस से ये इसका फॉर्म स्टार्ट होगा। फॉर्म फिल करने की ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि ये है चौदह बारह दो हज़ार बीस तक ये फॉर्म फिल किया जाएगा। और आगे बात कर लेते हैं क्या और डिटेल्स है, क्योंकि ये कोई फेक वीडियो नहीं है, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखिए। पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। विज्ञापन संख्या पाँच बाई दो हज़ार बीस, ये विज्ञापन संख्या भी रिलीज कर दिया गया है। बिहार पुलिस, ये सब उसका इंडिया रिसर्च के बारे में दिया है। और इसके बात कर लेते हैं वेतन के बारे में दोस्तों। सुरक्षा वाहिनी में सिपाही पद वेतन मान लेवल थ्री इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ तक आपको महीना मिलेगा इसके बिहार पुलिस के। उसमें पोस्ट है आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पोस्ट पर ये वैकेंसी आई हुई है। पूरी डिटेल्स इस वीडियो में, क्योंकि नया वैकेंसी है, आप लोग इसको ध्यान से देखिएगा। और आगे बात कर लेते हैं, इन पदों पर नियुक्ति हेतु यहाँ जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया दिनांक तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस से प्रारंभ होगी, यानी कि इसका जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है वो तेरह तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा भराने के। और आगे बात कर लेते हैं बिहार पुलिस की इकाई यथा बिहार पुलिस, सैन्य पुलिस, इस सब उसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन सब है। और भी कुछ दिया गया, पुलिस मुख्यालय पत्र संख्या, इस सब उसका डिटेल्स है। कुछ आगे बात कर लेते हैं, इस सब जानने के उतना ज़रूरी नहीं है, आपको मेन चीज़ जो भी है उसको पूरी डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि और कौन सा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है उसके बारे में लिखा है दोस्तों। अब एग्जाम के ऊपर लिखित परीक्षा का स्तर इंटरमीडिएट लेवल पर ये फॉर्म एग्जाम होगा, फिल किया जाएगा अथवा समकक्ष स्तर का होगा एवं प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, मतलब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, सौ अंक की होगी, दो घंटे में प्रश्न पत्र कुल सौ प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिया जाएगा। उत्तर पुस्तिका को दो प्रतियां में होगी, जिसमें एक प्रति अदृश्य कार्बन प्रति के रूप में चयन परिषद के पास सुरक्षित रखा जाएगा। और आगे बात कर लेते हैं, इसमें पूरी जानकारी है। इंटर पास पर ये वैकेंसी आई है बिहार पुलिस के। इसमें कोई लिखा हुआ है, लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित कर जाएंगे, यानी कि जो स्टूडेंट को तीस प्रतिशत से कम अंक आएगा सौ नंबर में से, उसको पीटी के एग्जाम के लिए नहीं बुलाया जाएगा, मतलब शारीरिक दक्षता के लिए दौड़ मेडिकल जांच के लिए नहीं बुलाया जाएगा। आपको तीस नंबर आपको आना चाहिए उस एग्जाम में, S C S T candidates के लिए और कास्ट के लिए अलग अलग है दोस्तों।
और आगे बात कर लेते हैं, पूरी जानकारी इस वीडियो में है स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची पर आधार पर नहीं होगी। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक दक्षता माप जांच का है। इसका जो एग्जाम होगा वो उसके लेवल पर ये मेधा सूची तैयार नहीं होगी। इसका जो सूची तैयार होगा शारीरिक दक्षता माप जांच परीक्षा के आधार पर इसकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। और इसके बाद देख लेते हैं, अभ्यर्थी को शारीरिक दक्षता परीक्षा में सम्मिलित होना एवं इसमें सफल होना अनिवार्य है। शारीरिक दक्षता योग्यता के न्यूनतम निर्धारित मापदंड में कोई छूट अनुमान्य नहीं होगी। इसमें आपको कोई छूट नहीं मिलेगी दौड़ में जो कुछ भी होगा। और सिपाही के पद पर आवज्ञ हेतु पात्रता। और आगे बात कर लेते हैं सिपाही के पद पर आवेदन हेतु पात्र कौन इसका फॉर्म फिल कर सकता है, जो भारतीय नागरिक हो, इंडियन अनिवार्य हो। भारतीय की शैक्षणिक योग्यता सिपाही के पद के लिए शैक्षणिक अर्हता दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस तक इंटरमीडिएट टेन प्लस टू उत्तीर्ण अथवा बिहार राज्य सरकार के मदरसा बोर्ड द्वारा निर्गत मौलवी प्रमाण पत्र। इसमें कोई भी आदमी बिहार से पास हो गया, कोई भी बोर्ड से वो फॉर्म फिल कर सकता है, उसके लिए कोई अर्हता मान्य नहीं रखा गया है। और आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में क्या लिखा गया है। उम्र दिनांक एक आठ दो हज़ार बीस को मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार निम्नवत होगी। उम्र सीमा भी इसमें लिमिट रखा गया है, हर कास्ट का अलग अलग है। सामान्य के लिए अठारह वर्ष, अधिकतम पच्चीस वर्ष। और आगे पिछड़ा वर्ग कोटि के पुरुष के लिए न्यूनतम अठारह वर्ष, अधिकतम सत्ताईस वर्ष। अलग अलग कास्ट के लिए अलग अलग कैटेगरी रखी गई है। और S C S T caste के लिए भी रखी गई है तीस वर्ष तक लेटेस्ट ये वेज है। अभ्यर्थियों को शारीरिक मापदंड ऊंचाई, दौड़, सीना, वजन के लिए कोई दे नहीं है, परंतु विहित अर्हता पूरी नहीं करने वाले अभ्यर्थियों को असफल घोषित किए जाएंगे। और ऊंचाई भी है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर पुरुष के लिए, और अत्यंत पिछड़ा पुरुष के लिए न्यूनतम एक सौ साठ सेंटीमीटर उसके लिए है, पुरुषों के लिए हाइट है। और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए न्यूनतम सौ सेंटीमीटर, एक सौ साठ सेंटीमीटर है यहाँ पे। भारतीय मूल के गोरखा पुरुषों के लिए सिर्फ सेन एक सौ साठ सेंटीमीटर, बटालियन के लिए सभी वर्गों के महिलाओं के लिए न्यूनतम एक सौ पचपन सेंटीमीटर हाइट मांगा गया है। ये बात कर लिए हाइट का। और सिर्फ आ रहा है दोस्तों सीना, सिर्फ पुरुषों के लिए। यहाँ पे यह डिटेल फाइल कर दिया गया। अनुरक्षित समान वर्ग के पिछड़ों के लिए बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर, फुलाकर छियासी सेंटीमीटर। और आगे बात कर लेते हैं, फुलाने के बाद सीना को माप से कम से पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य है। फाइव सेंटीमीटर एक्स्ट्रा होना चाहिए एक्सपेंड करने पर। अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर। सभी कास्ट का अलग अलग दिया गया है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। के लिए सीमा की माप नहीं होगी। यहाँ पे आपको देखो ये फाइनली किया गया, महिलाओं के लिए सीना की माप नहीं होगी। यहाँ पर फाइनली यहाँ पे नोटिस जारी कर दिया गया है, इसलिए आप लोग टेंशन फ्री। यहाँ पे ये जो डिटेल्स है इसको थोड़ा पढ़ लीजिए। उसके बाद वजन इसमें माप हो सकती है। वजन सभी वर्ग को महिला उम्मीदवार के लिए न्यूनतम वजन अड़तालीस किलोग्राम होना आवश्यक है। कम से कम महिलाओं के लिए जो वजन है वो फोर्टी एट के जी का होना चाहिए।
नियुक्ति की प्रक्रिया कैसे होगी? प्रथम चरण में लिखित परीक्षा, आवेदनों के संग्रहण उपरांत आवेदन पत्रों की संविदा के लिए जिन अभ्यर्थियों के आवेदन पत्र नहीं पाए जाएंगे उनके लिए परीक्षा का आयोजित आयोजित किया जाएगा। लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के विषय इंटरमीडिएट टेन प्लस टू अथवा समकक्ष स्तर का होगा। मतलब एग्जाम में जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो मैट्रिक इंटर के लेवल का होगा और सौ नंबर का एग्जाम लिया जाएगा। प्रश्न पत्र दो घंटों के एक प्रश्न सौ प्रश्न होंगे, सही उत्तर के लिए एक अंक दिए जाएंगे। वो हमारा आंसर शीट होगा, एग्जाम से डिटेल पूरी जानकारी हो गया, पाठ्यक्रम भी हो गया, सिलेबस भी हो गया, आपसे क्या पूछा जाएगा सभी दौड़ है। अब बात कर लेते हैं दौड़ कैसे क्या करना है, क्योंकि नई बिहार की नई वैकेंसी है तो नया नियम कानून भी होंगे। दौड़ अधिकतम पचास अंक का होगा। उन कोटि के लिए एक मील वन पॉइंट सिक्स सोलह सौ किलोमीटर यानी कि मीटर अधिकतम छः मिनट में आपको पूरा करना है। उसमें आपको पाँच मिनट से अगर कम लीजिएगा तो आपको पचास अंक मिलेगा, पाँच मिनट पाँच मिनट बीस सेकेंड तक लीजिएगा तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। इसमें अंक के डिपार्टमेंट जितना देर कम सेकेंड में आप तय कीजिएगा उतना आपको अंक प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद पाँच मिनट चालीस सेकेंड से अधिक छः मिनट तक लीजिएगा तो बीस सेकेंड का मिलेगा। और कुछ ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, पाँच से छः मिनट से अधिक समय लेने वाले पुरुषों का अभ्यर्थी को असफल घोषित किया जाएगा और छः मिनट अगर आप टाइम दे ले रहे हैं तो आपको असफल घोषित किया जाएगा। सभी के लिए अलग अलग है। गोला फेंक का भी बात कर लेते हैं दोस्तों, अधिकतम पच्चीस अंक है। सभी कोटि पुरुषों के लिए सोलह पौंड का गोला सोलह फीट तक फेंकना होगा। बिहार पुलिस का कुछ नियमों कानून कुछ अलग रहते हैं। सोलह फीट से सत्रह फीट तक सब कास्ट का अलग अलग के लिए है और कितने अंक प्रोवाइड किए जाएंगे पूरी जानकारी इस वीडियो में। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट इसको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं दोस्तों। और बात कर लेते हैं कितनी वैकेंसी कितने के लिए आया है दोस्तों। सामान्य वर्ग जनरल के लिए चौंतीस हज़ार आठ नौ तीन हज़ार चार सौ नवासी सीट है सिपाही में जनरल कास्ट के लिए। आर्थिक रूप से यानी कि एबीसी कम स्टूडेंट के लिए है आठ सौ बयालीस post रखा गया है और एससी कास्ट के लिए है तेरह सौ सात post है। इसमें बिहार पुलिस में अनुसूचित जाति के लिए, अनुसूचित जनजाति के लिए है बेरासी को post आया है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौदह सौ सत्तर post मतलब ओबीसी का है। पिछड़ा वर्ग के है तो नौ सौ अस्सी post है। पिछड़े वर्ग की महिला के लिए दो सौ पैंतालीस है। कुल मिलाकर आठ हज़ार चार सौ पंद्रह post पर ये वैकेंसी आई हुई है। और आगे बाद बिहार पुलिस में एक्वायर्ड सिपाही के रिक्त अनुलग्नक एवं रक्षक, ये सब कुछ रक्षक के लिए प्रावधान रखा गया है। और दोस्तों बात कर लेते हैं कि कौन सा जगह कितना सीट है कितना रिक्त है। यानी कि पटना में 600 सीट रखा गया है, नालंदा में 240 है, भोजपुर 260 है, रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, नवादा, जहानाबाद, अरवल पूरी डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग सीट रखा गया है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट में कितना सीट है। और बात कर लेते हैं सीतामढ़ी, क्योंकि मैं सीतामढ़ी से हूँ दोस्तों, तो सीतामढ़ी का देखिए एक सौ नब्बे सीट रखा गया है सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट में। शिवहर बीस, वैशाली एक सौ पचास, हर डिस्ट्रिक्ट का सीट बांट दिया गया है कि इसमें आपको कौन सा कास्ट को इतना ही में ऑल कास्ट को रख दिया गया है, जनरल ओबीसी पूरा सीतामढ़ी जिला में मिला करके। अब बताइए कितना कम वैकेंसी हो गया।
ये सब कुछ पूरी डिटेल्स है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स करें, आपको कमेंट में उसका जवाब मिल जाएगा दोस्तों। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए इतना ही दोस्तों। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, डायरेक्ट आप जाकर देख सकते हैं।